Hello Friends, आज हम जानेंगे Wedverse Hills, वेल वेas Eyal Plant के बारे में, जो कि जिम्नपार्म के अंदर एक ओरडर है, dann 2020 और लेशियल्स, उसके अंदर ये प्लांट आता है, चलिए स्थार्ट करता है, पसलिए हम इस प्लांट को देख लेते हैं, यह दिखता कैसा है तो यह dessert place में इस तरह से आता है इस तरह से इसकी leaves जो है बहुत लंबी-लंबी होती है center पर यह core होता है इस पर korn flowers भी आते है यह सुखा हुआ plant है and dessert place पर है की लीफ्स जो है वो नेचे बहुत आगे जा रही है तो फ्लांट को देखते हुए हम इसके कुछ जनल कार्केस्टिक्स देखेंगे सButter ON. सवरी जो है यहाँ पर भी जाए है तो फ्रस्छ एम देखेंगे इस डेजर अडजाठ एडप्टेरीया में होता है डेजर एरिया में जो है वह हो अडपधेशन 270 जो है डोनोर हम मैं दिखाई नहीं देते हैं क्योंकि stem is long, underground, इसका जो stem है वो underground होता है, इसकी हमें सिर लीफ्स जो यहां पर दिखाए देती है, and cones, core, leaves, and cones हमें दिखाए देते हैं, strap like leaves, strap को means strap का मतलब यहां पत्टे से है, जो पत्टे की तरह लीफ्स होती है, straps like leaves, long, evergreen, and flat, इसकी leaves जो हैं, वो बहुत ही long, evergreen, flat, and strap like होती हैं, पत्टे जैसी होती हैं, also known as onion of desert, इस plant को जो second name onion of desert भी कहते हैं, onion of desert इसलिए कहते हैं, क्योंकि इसका जो core है उसे खाया जाता है, इसके core को लोग खाते हैं, जहां आफ्रिकन साइट में यह desert एरिया में आते हैं, वहां के लोग इसे, इसकी core को खाते है इसे onion of desert भी कहते हैं, next है, the only gymnosperm that have cam photosynthesis performance, आपने सुना होगा, जो angiosperm की plant है, उनमें cam photosynthesis cycle होती है, पर gymnosperm, tyrodophytes, briophytes मैंसे कोई cycle नहीं होती है, बर gymnosperm का यह exception plant है, accepted plant है, इसमें की cam photosynthesis cycle work करती है, यह इसकी cones है, और यह leaves आप देख सकते हैं, कितने ही large है, and it is dioces plant, यह plant जो यह dioces है, dioces का मतलब आप जानते होंगे, male plant, sorry, male cone, जो है, वो अलग plant पे होती है, and female cone जो है, वो अलग plant पे होती है, तो यह एक plant, इसमें male cones भी हो सकती है, और females cone भी हो सकती है, identify नहीं क्या सकता, पर दोनों dioces plants होते हैं, तो दोनों separate plants भी होते हैं कुंसा प्रेजंट बोथ female and male in separate plant body जिसा कि मैंने बताया है दोनों separate plant में present होते हैं Stomata present on dorsi ventral side of leaves इसके जो leaves होती है है large leaves इसके दोनों तरफ I mean dorsi ventral side मतलब dorsal side में भी और ventral side में भी दोनों side पर Stomata present होते हैं तो इसमें Osmosis की process जो है वो ज्यादा होती है तो ये था हमारा well ratios plant जो कि आज हमने देखा ये desert area पाल जाता है आप इसके और भी characteristics जो हैं वो net पे देख सकते हैं अबलेबल है So thank you for watching this video आपको कोई भी query हो या कोई भी topic जिस पर आप video चाहते हैं आप मुझसे comment box में बोल सकते हैं So आज के लिए नए Thank you so much Bye Bye